Was found by Subhash Chandra Bose in the year 1939 after the broke away from the Congress. वह कौन सी पार्टी थी जो सुभाष चंद्र बोस ने निर्माण किया था? कौन सी पार्टी का निर्माण किया था 1939 में, जब वो एक इंडियन नेशनल कांग्रेस से अलग हुए थे? तो कौन सी पार्टी का निर्माण किया था उन्होंने? फॉरवर्ड ब्लॉक का। तो आंसर is forward block. जो फॉरवर्ड ब्लॉक का निर्माण किया था सुभाष चंद्र बोस ने जब वो इंडियन नेशनल कांग्रेस से अलग हुए थे। आंसर रहा हमारा D. Who was the following prime minister send Cripps mission to India? इसमें से हमें बताना है कौन सा वो प्राइम मिनिस्टर था जिसने जो क्रिप्स मिशन को भारत में भेजा था। तो कि, कौन सा था वो? विंस्टन चर्चिल। जो विंस्टन चर्चिल, चर्चिल ने कब क्या भेजा था? क्रिप्स मिशन को भारत भेजा था। और ये कब भेजा था इसने? 1942 में। क्रिप्स मिशन कब आया था भारत में? 1942 में। Who addresses Gandhi ji as one man boundary force? ये किसने कहा था? गांधी जी को किसने एड्रेस किया था? किसने कहा था वन मैन बाउंड्री फोर्स? तो किसके द्वारा कहा गया था? एटली के द्वारा। आंसर लीजिए, एटली ने महात्मा गांधी जी को क्या कहा था? One man boundary force. For which of the following session the Congress elected its first women president? वो कौन सी सेशन थी जिसमें जो कांग्रेस ने पहला जो इलेक्ट किया था फर्स्ट वोमेन प्रेसिडेंट को? कांग्रेस, इंडियन नेशनल कांग्रेस की जो पहली वोमेन प्रेसिडेंट इलेक्ट की गई थी वो कौन से सेशन में की गई थी? तो सेशन था हमारा कलकत्ता सेशन 1917 में। जो कलकत्ता का सेशन था इंडियन नेशनल कांग्रेस का 1917 में, और इसमें जो फर्स्ट वोमेन प्रेसिडेंट को इलेक्ट किया गया था वो था Annie Besant. Annie Besant. At which of the following round table conference held in London by Mahatma Gandhi present? वो जो तीन राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुई थी लंदन में, तो उसमें से तीन राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में महात्मा गांधी जी ने कौन सी राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में पार्टिसिपेट किया था? तो कौन था? सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में। जो सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में था महात्मा गांधी जी ने प्रेजेंट किया था। और इसमें साथ में कौन थी? इसमें थी सरोजिनी नायडू। सरोजिनी जो नायडू थी ये इसने साथ में महात्मा गांधी के साथ पार्टिसिपेट किया था। जो हमारी थ्री राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुई थी, जो सबसे पहले पहली कौन 1930 में हुई थी, जो सेकंड थी 1931 में हुई थी और 1932 में। ये हमारी तीन राउंड टेबल, टेबल कॉन्फ्रेंस हुई थी जिसमें महात्मा गांधी जी ने सेकंड में पार्टिसिपेट किया था और साथ में इसमें सरोजिनी नायडू थी।
The only I A I C C session Gandhi ji participate by held, वो एक ही इंडियन नेशनल कांग्रेस का सेशन था जिसमें महात्मा गांधी प्रेजेंट रहे थे, वो कौन सा सेशन था? तो कौन से सेशन में था? बेलगाम। जो बेलगाम सेशन था इसमें महात्मा गांधी जी प्रेसिडेंट रहे थे पार्टी। और इसमें ये सेशन कब हुआ था? बेलगाम का सेशन 1924 में। 1924 में जो बेलगाम का सेशन हुआ था इसमें प्रिजाइडेड किया था महात्मा गांधी जी ने। In which of the following did Sardar Vallabh Bhai Patel play leading role? इसमें सरदार वल्लभ भाई पटेल ने एक लीड रोल प्ले किया था, कौन से आंदोलन में किया था? तो किसमें? बरदोली सत्याग्रह में। बरदोली सत्याग्रह में इसने जो लीडिंग रोल प्ले किया था। और सरदार का टाइटल इसने महात्मा गांधी जी ने सरदार वल्लभ भाई पटेल को सरदार का टाइटल इसी आंदोलन में दिया था। तो ये आंदोलन कब हुआ था? 1928 में। 1928 में ये आंदोलन किया गया था सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा, इसमें मेन रोल लीड किया था। A large crowd gathering in the Jallianwala Bagh at Amritsar on 13 April 1399 to protest against the arrest of. ये एक गैदरिंग हुई थी जलियांवाले बाग में 13 अप्रैल 1919 में, जो गैदरिंग हुई थी इकट्ठी, और जो उसमें किसके विरुद्ध हुई थी, उसने दो आदमी को जो है अरेस्ट किया था अंग्रेजों ने। तो वो कौन से आदमी थे जिन्होंने अरेस्ट किया था और उसको छुड़वाने के लिए जो गैदरिंग हुई थी 13 अप्रैल 1919 में, तो कौन थे? Doctor Saifuddin Kitchlew and doctor Satyapal Malik. Satyapal ये तीन दो बंदों को छुड़वाने के लिए, जेल से छुड़वाने के लिए जो प्रोटेस्ट किया था जलियांवाले बाग में, और इसी दौरान जो जनरल और डायर ने गोली चलाने का आदेश दे दिया था पब्लिक के ऊपर। The date April 16 1930 known as the Indian history. जो 6 अप्रैल 1930 की डेट जाती है भारतीय हिस्ट्री में किसके, किस नाम से जानी जाती है, किसके लिए जानी जाती है, वो जो है, जो है कि दांडी मार्च। ये दांडी मार्च के लिए जानी जाती है, इसको साल्ट मूवमेंट भी कहते हैं। ये महात्मा गांधी के द्वारा चलाया गया था। ये फर्स्ट रेवल राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस 1930 में हुई थी। और गांधी इरविन पैक्ट, जो गांधी और इरविन पैक्ट 1931 में हुआ था। और जलियांवाला मैसेकर दे दो उन्नीस सौ तेरह अप्रैल 1919 में हुआ था। Which of the following struggle of Mahatma Gandhi was related to industry workers? इसमें से कौन सा स्ट्रगल है जो महात्मा गांधी संबंध रखता है इंडस्ट्री वर्कर के साथ में? तो कौन सा वो है? अहमदाबाद स्ट्रगल। कौन सा है? अहमदाबाद स्ट्रगल जो इंडस्ट्री वर्कर के साथ रिलेट करता है। जो चंपारण सत्याग्रह 1917 में हुआ था और जो अहमदाबाद स्ट्रगल उन्नीस सौ अठारह, उन्नीस सौ अठारह में हुआ था और खेड़ा स्ट्रगल भी 1918 में हुआ।
With which of the following movement by Mahatma Gandhi not associated, इसमें से कौन सा ऐसा मूवमेंट है जिसमें महात्मा गांधी संबंध नहीं रखते थे? तो खिलाफत मूवमेंट के साथ संबंध रखते थे। और जो खिलाफत मूवमेंट और नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट एक साथ में 1920 के बीच में हुए थे। और सत्याग्रह मूवमेंट ये, ये कब हुआ था? 1940 में। ये, ये सत-, इंडिविजुअल सत्याग्रह मूवमेंट आचार्य विनो-, विनोबा भावे के द्वारा स्टार्ट किया गया था, विनोबा भावे के द्वारा स्टार्ट किया गया था। इसमें से महात्मा गांधी संबंध नहीं रखते हैं। इस मूवमेंट है जो क्विट इंडिया मूवमेंट है ये 1942 में हुआ था, ये महात्मा गांधी के द्वारा स्टार्ट किया था। स्वदेशी मूवमेंट के साथ महात्मा गांधी संबंध रखते हैं, ये 1905 में हुआ था। इसको वंदे स्वदेशी मूवमेंट को वंदे मातरम मूवमेंट भी कहा जाता है। तब पूना पैक्ट बाय साइन बिटवन, जो पूना पैक्ट हुआ था ये कब हुआ था, ये किस, किसके, उन, पूना पैक्ट कब हुआ था? 1916 ईस्वी में हुआ था। गांधी जी और भीमराव अंबेडकर के बीच में हुआ था 1932 में, 1932 में हुआ था पूना पैक्ट। ये साइन किसके किसके बीच में हुआ था? ये महात्मा गांधी और भीमराव अंबेडकर के बीच में। Dyarchy was first introduce in India under, जो डायर्ची दोहरी नीति थी ये स्टार्ट इंट्रोड्यूस की गई थी भा-, भारत में, तो कब की, किसके अंडर कमांड में की गई थी, उस समय किसका शासनकाल चल रहा था, किसकी नीति के तहत इसको अन-, इंट्रोड्यूस किया गया था, वो है मोंट फोर्ट रिफॉर्म। मोंट जो फोर्ट रिफॉर्म है इसके थ्रू जो डायर्ची थी ये इंट्रोड्यूस की गई थी भारत में। The freedom fighter who died in jail due to the hunger strike was, वो कौन से हमारे क्रांतिकारी थे जो उसका मृत्यु हो गई थी जेल में हंगर स्ट्राइक के, भूख हड़ताल के कारण। इसमें से हमें बताना है कौन से वो हमारे फ्रीडम फाइटर थे। तो वो जतिन दास, जो जतिन दास थे इनकी मृत्यु हो, हो गई थी जेल में, एक हंगर स्ट्राइक में बैठे हुए थे और इसी कारण इसकी मृत्यु हुई थी, जेल में ही मृत्यु हो गई थी जतिन दास की। ये हमारे फ्रीडम फाइटर थे। Which incident led Gandhi ji to withdraw non cooperation movement, वह कौन सा इंसिडेंट हुआ था जिसके कारण महात्मा गांधी जी ने जो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट 1920 में चलाया गया था उसको विड्रॉल कर लिया था। तो किस, कौन सा था? चोरा चोरी एपिसोड। जो चोरा चोरी जो हुआ था इसके कारण महात्मा गांधी ने नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट स्टार्ट किया था 1920 में, तो इसको विड्रॉल कर लिया था चार फरवरी, चार फरवरी, चार फरवरी 1922 को, चार फरवरी 1922 को महात्मा गांधी ने नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को विड्रॉल कर लिया था। जो चोरा चोरी है ये 9 अगस्त, अगस्त 1920 को हुआ था, 1925 को, 1925 को हुआ था ये काकोरी एपिसोड। और जलियांवाला बाग 13 अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस, उन्नीस सौ उन्नीस को। जो मुजफ्फरपुर जो एपिसोड था जब हुआ था 1908 में।
The Poona pact aimed, जो पूना पैक्ट का मेन मकसद क्या था? हिंदू मुस्लिम यूनिटी का, जो 1932 में हुआ था, किसके किसके बीच? महात्मा गांधी और भीमराव अंबेडकर के बीच में। इसका मेन एम था, मकसद था हिंदू मुस्लिम को इकट्ठा करने का। The object of the Butler commission of 1927 was, जो मेन ऑब्जेक्ट था बटलर कमीशन 1927 में आया था, तो और इसमें मेन एम था जो रिलेशन थे between government and Indian princely state को इम्प्रूवमेंट करने के। तो आंसर रहा हमारा डी, बटलर कमीशन 1927 में था, आया था, और इसका मेन मकसद था जो रिलेशन थे between the government of the India and the Indian princely state के बीच इंप्रूव करने का। Who was the nationalist leader to be elected as Speaker of the Central Legislative Assembly in 1925? 1925 में सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के जो नेशनलिस्ट लीडर थे, स्पीकर थे, कौन थे वो? तो कौन थे? द वित्तल भाई पटेल। वित्तल भाई पटेल थे इसके speaker of central legislative assembly के 1925 में। और मोतीलाल नेहरू और साथ में कौन थे? सी आर दास। सी आर दास, इनके द्वारा क्या किया गया था? इनके द्वारा स्वराज पार्टी का 1900 स्वराज पार्टी की स्थापित की गई थी। स्वराज पार्टी को की स्थापना की गई थी 1923 में। वल्लभ भाई पटेल बरदोली सत्याग्रह स्टार्ट किया गया था, सत्याग्रह किया गया था 1928 में। The first mass movement started by Mahatma Gandhi, पहला जो मास मूवमेंट स्टार्ट किया गया था महात्मा गांधी के द्वारा, वो कौन सा मूवमेंट था? तो कौन सा मूवमेंट था जो मास मूवमेंट स्टार्ट किया गया था महात्मा गांधी के द्वारा? वो था हमारा non cooperation movement. Non cooperation movement कब? 1920 में हुआ था। और साल्ट मूवमेंट, जो साल्ट मूवमेंट 1930 में, और क्विट इंडिया मूवमेंट 1942 में, और इंडिगो मूवमेंट, इंडिगो मूवमेंट को क्या कहते हैं? चंपारण मूवमेंट भी कहते हैं, चंपारण मूवमेंट भी कहते हैं। ये कब हुआ था? 1917 में। Who have founded the Independent League? Independent League की स्थापित किसके द्वारा निर्माण किया गया था? तो मोतीलाल, मोतीलाल नेहरू। इंडिपेंडेंट लीग किसके द्वारा स्थापित किया गया था? मोतीलाल नेहरू के द्वारा स्थापित किया गया था। जो आजाद हिंद फौज की स्थापना, स्थापना किसके द्वारा की गई थी? रास बिहारी बोस, आजाद हिंद फौज जी। लेकिन इसके रियल फाउंडर के, रियल फाउंडर कौन है आजाद हिंद फौज के? वो है सुभाष चंद्र बोस, सुभाष चंद्र बोस। और लाला लाजपत राय के द्वारा कौन सी बुक लिखी गई है? Unhappy India.
During India struggle for independence who was the first to start satyagraha? India की जो फ्रीडम स्ट्रगल थी आज़ादी के लिए, उसमें पहला सत्याग्रह किसके द्वारा स्टार्ट किया गया था? वो किसके द्वारा स्टार्ट किया गया था? वो है महात्मा गांधी के द्वारा Champaran Satyagraha. Gandhi took up Dandi March on as a civil disobedience movement on. जो गांधी जी ने टू क्या किया था, दांडी मार्च स्टार्ट किया था, उसको सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट भी कह, कहते हैं या साल्ट मूवमेंट भी कहते हैं। वो 12 मार्च 1930 को स्टार्ट किया गया था महात्मा गांधी जी के द्वारा। Who was the first person to observe individual satyagraha? वह कौन से पर्सन थे जिसने इंडिविजुअल सत्याग्रह, निजी सत्याग्रह स्टार्ट किया था? वो है विनोबा भावे। विनोबा भावे के द्वारा किया गया था 1940 में individual satyagraha. Who wrote Unhappy India? तो अनहैप्पी इंडिया किसके द्वारा? लाला लाजपत राय के द्वारा अनहैप्पी इंडिया बुक लिखी गई है। इसको शेरे कश्मीर भी कहा जाता है, शेरे ये पंजाब भी कहा जाता है लाला लाजपत राय को। The Indian National Congress observe Independence Day for the first time on 26 January in. जो इंडियन नेशनल कांग्रेस के द्वारा पहली बार अपनाया गया था इंडिपेंडेंट डे, कि पहली बार का 26 जनवरी 1930 को। तो किसको मनाया था? 26 जनवरी। ऑथर ऑफ नील दर्पण वाज, जो नील दर्पण है इसके राइटर कौन है? तो किसके द्वारा नील दर्पण किसके द्वारा लिखा गया है? Deenbandhu Mitra. Answer is A. With reference to Indian freedom struggle which one among the following event occurs earliest? जो नीचे दिए गए हैं सब ये मूवमेंट हैं, फ्रीडम स्ट्रगल मूवमेंट हैं, और इसमें से कौन सा मूवमेंट सबसे पहले हुआ था? तो सबसे पहले कौन सा हुआ था? गांधी, गांधी इरविन पैक्ट कब हुआ था? ये 1931 में हुआ था। और लखनऊ पैक्ट 1960 में हुआ था। और क्रिप्स मिशन पैक्ट ये कब हुआ था? 1942 में हुआ था। और अगस्ता ऑफर कब हुआ था? 1940 में हुआ था। इसमें पूछा गया है सबसे पहले कौन सा हुआ था, तो लखनऊ पैक्ट है 1916 में हुआ था। तो हमारा करेक्ट आंसर रहा B. Who of the following started the newspaper Vande Vande Mataram? जो वंदे मातरम न्यूज़पेपर है ये किसके द्वारा स्टार्ट किया गया था? तो इसके राइट किसके द्वारा स्टार्ट किया गया था ये? तो विपिन चंद्र पाल, विपिन चंद्र के पाल, विपिन चंद्र पाल के द्वारा स्टार्ट गया, गया, किया गया था न्यूज़पेपर वंदे मातरम। तो answer B.
Who was the first person to establish independent Indian army outside India? वो कौन से पर्सन थे जिन्होंने स्टेब्लिश किया था इंडियन इंडिपेंडेंट आर्मी भारत से बाहर? तो कौन थे? रास बिहारी बोस। राज, रास बिहारी बोस ने जो फर्स्ट एस्टेब्लिश किया था independent Indian army outside India, India के बाहर। तो कौन से पर्सन थे वो? Raas Bihari Bose. The Rani Jhansi regiment, the women regiment of Azad Hind Fauj was under whose command? जो रानी झांसी रेजिमेंट है ये एक वुमेन की रेजिमेंट है आज़ाद हिंद फौज की, ये किसके अंडर कमांड थी? तो किसकी थी? लक्ष्मी सहगल। लक्ष्मी सहगल के ये अंडर कमांड थी। ये एक वुमेन रेजिमेंट है Rani Jhansi regiment. Who is the autobiography the Indian struggle? जो इंडियन स्ट्रगल है ये किसकी ऑटोबायोग्राफी है? The Indian struggle किसकी ऑटोबायोग्राफी है? सुभाष चंद्र बोस की। Answer is D. Who said every blow on my body will be a nail in the coffin of the British Empire? ये किसने दिया था? ये स्लोगन किसने दिया था? तो किसने दिया था जी? लाला लाजपत राय ने। लाला लाजपत राय ने स्लोगन दिया था every blow on my body will be a nail in the coffin of the British Empire. Who of the following took the burning of the foreigner cloth during the non-cooperation movement as insensitive wastage? कि किसने जला दिया था foreign clothes non cooperation movement में, उसको क्या समझे? इनसेंसिटिव वेस्टेज समझ के। तो वो कौन से पर्सन थे? तो आंसर is Mohammad किसने? रविंद्रनाथ टैगोर। तो answer is Rabindranath Tagore. The name of the periodical among the following publish Mahatma Gandhi during his stay in the South Africa. वो कौन से पब्लिश महात्मा गांधी ने पब्लिश किया था, कौन सा पेपर जो उसने पब्लिश किया था जब वे साउथ अफ्रीका में रुके थे, साउथ अफ्रीका में रुकने के रुके थे जब स्टे किया था इन्होंने साउथ अफ्रीका में, तो महात्मा गांधी ने वहां से कौन सा पेपर पब्लिश किया था? तो कौन सा किया था? Indian Opinion. Answer is D. In which of the following said Sardar Vallabh Bhai Patel plays a leading role? वह कौन सा ऐसा मूवमेंट था जिसमें सरदार वल्लभ भाई ने एक प्ले किया था मेन रोल, वो कौन से मूवमेंट में किया था? ब-, बरदोलो-, बरदोली सत्याग्रह में। जो बरदोली सत्याग्रह है इसमें जो प्ले किया था मेन लीडिंग रोल किया था इसने वल्लभ सर, सरदार वल्लभ भाई पटेल ने।
A large crowd gathering in the Jallianwala Bagh at the Amritsar on April 13 1990 में to protest against the arrest of, जो 13 अप्रैल 1919 में जो किसके प्रोटेस्ट में जो अमृतसर में गैदरिंग हुई थी, वो कौन से दो पर्सन थे जिसने अंग्रेजों ने कैद कर लिया था उसको छुड़ाने के लिए जो बहुत सारी गैदरिंग हुई थी, तो वो कौन से पर्सन थे? Doctor Saifuddin Kitchlew and doctor Satyapal. इनको जब अरेस्ट किया था, इनको अरेस्ट इनको वहाँ से निकालने के लिए जो बहुत सारी गैदरिंग इकट्ठी हुई थी, तो बस जलियांवाले हत्याकांड अंग्रेजों ने गोलियाँ चलाना शुरू कर दी थी उन गैदरिंग, गैदरिंग के ऊपर। The date April 6 1930 is known as the Indian history. जो 6 अप्रैल 1930 की जो भारतीय हिस्ट्री में जानी जाती है, ये डेट किसके लिए जानी जाती है? तो आंसर हमारा Dandi march by Mahatma Gandhi. Dandi march Mahatma Gandhi ने स्टार्ट किया था और इसके लिए ये इंडियन भारतीय हिस्ट्री में ये डेट जानी जाती है 6 अप्रैल 1930। Which of the following struggle of Mahatma Gandhi was related to industrial workers? वो कौन सा स्ट्रगल था महात्मा गांधी का, स्ट्रगल मूवमेंट था जो संबंधित है इंडस्ट्रियल वर्कर के साथ संबंधित है, तो कौन सा है? अहमदाबाद स्ट्रगल। ये इंडस्ट्रियल वर्कर के साथ उनका साथ देने के लिए महात्मा गांधी पहुँचे थे। With which of the following movement by Mahatma Gandhi not associated? वो कौन सा ऐसा मूवमेंट है जिसमें महात्मा गांधी संबंधित नहीं है? तो किसके साथ संबंधित नहीं है? खिलाफत मूवमेंट महात्मा गांधी ने स्टार्ट किया था, इसका साथ एसोसिएट थे, और क्विट इंडिया मूवमेंट में इसके साथ एसोसिएटेड और स्वदेशी मूवमेंट के साथ एसोसिएटेड थे। इंडिविजुअल सत्याग्रह ये किसके द्वारा चलाया था? आचार्य विनोबा भावे ने। तो इसका कब चलाया था? 17 अक्टूबर 1940 में, जिस विनोद भावे में चलाया था, विनोबा भावे के द्वारा स्टार्ट किया गया था। इसके साथ एसोसिएट नहीं है Mahatma Gandhi ji. The Poona pact by sign between, जो पूना पैक्ट है जो साइन हुआ था किसके इसके बीच हुआ था? ये महात्मा गांधी और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बीच में हुआ था Poona pact. Answer is D. If you like this video please subscribe my channel. Thanks for watching.